हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी? जय हिंद सभी को। और आज हम नए सेशन में शुरू करेंगे कक्षा ग्यारह का जो दूसरा लेसन है, जिसका नाम है we are not afraid to die we can all be together. मतलब है इसका हमको मरने से डर नहीं लग रहा अगर आप और हम सब साथ हैं तो। गोल्डन कुक और एलन ईस्ट ने इसको लिखा है। तो साथियों, इसकी समरी मैं बताने की कोशिश करूंगा। अगर आप पसंद कर रहे हैं तो आप चैनल को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक कर सकते हैं। जो भी क्वेरी रहे उनको कमेंट बॉक्स में बताएं। यहाँ पर हम स्टोरी को शुरू करते हैं, बताते हैं कि एक व्यक्ति है जो इसका स्पीकर है, वर्णन करता है। तो वो सैंतीस वर्ष की उम्र का एक बिजनेसमैन है। उसने अपनी पत्नी मैरी के साथ अपने बेटे जोनाथन जो छः वर्ष का है, एक बेटी है सुजैन जिसे सू कहा है, सात बरस की, उनकी नाव जिसका नाम बेब बाकर है, तेईस मीटर लंबी है और तीस टन की है, वो तीस टन भारी वजन की है। उन्होंने इंग्लैंड के प्लेमाउथ पोर्ट से चलना शुरू किया, अपनी यात्रा शुरू की और यात्रा एक बड़ी ही भयानक यात्रा पर वो निकले हैं और वो उस यात्रा को बड़ी यादगार बनाना चाहते हैं। उन्होंने एक दिन शुरू किया चलना, उसके बाद उन लोगों को रास्ते में जगह जगह परेशानियां आई और उन परेशानियों का वर्णन लगातार यहाँ पर वर्णन करता चलेगा करता चलेगा। तो आप थोड़ा सा एंजॉय करेंगे इसका और समझ में आएगा, उम्मीद करूँगा। उन लोगों ने चलना शुरू किया। चलने के साथ ही उनके रास्ते में बाधाएं आनी शुरू हो गई। जैसे ही वो समुद्र में उन्होंने अपनी नाव को डाला, जिसका नाम बेब बाकर है, बड़ी बड़ी लहरें उठी। कई जगह उन्हें रास्ते में परेशानी आई, हल्की परेशानी आई, बड़ी परेशानी आई और एक समय जाकर उनकी नाव टूट भी गई थी। लेखक जैसे ही पाल बांधने के लिए गया तो पाल के साथ हवा ने उसे फेंक दिया और वो डेक पर जाकर गिरा। उस पर वहाँ की उसकी दो पसलियाँ टूट गईं, उसके मुंह से खून आए और उसके दांत भी टूट चुके थे कई सारे। उसके बेटे ने आकर पूछा, जोनाथन ने, जॉन ने, कि क्या आप ठीक हैं? उसने बताया हम ठीक हैं। उसके बाद उन्होंने फिर से यात्रा को दोबारा शुरू किया। एक रात उन्होंने क्रिसमस भी मनाया 25 दिसंबर को। उसके बाद जैसे ही उन्होंने फिर से चलना शुरू किया तो बेब बाकर ने अच्छी गति पकड़ ली थी और शाम के समय फिर से काले बादल उठे और बड़े भयानक मौसम हो गया। उन्होंने उसके बाद ये उम्मीद ही की थी कि अब हम परेशान हो जाएंगे और मतलब हो सकता है कि हम जिंदा भी ना बचें। सारे पंप कार्य करने बंद कर चुके थे, पानी लगातार उसमें नाव में भर चुका था बेब बाकर में। कोशिश की पूरी रात उन्होंने पंप करने की, उन्होंने दो दो घंटे की शिफ्ट लगा लगा करके दो दो घंटे आराम किया, बाकी एक समय पंप कर रहे हैं। कई सारे पंप भी खराब हो गए थे जो पानी को बाहर निकाल रहे थे।
पानी अंदर भर चुका था जिस जहाँ पर वो कमरे में रह रहे थे, नाव के कमरे में। तब जाकर वर्णनकर्ता ने उससे पूछा अपने बेटे से, क्या आपको डर तो नहीं लग रहा? तो तब जॉन ने कहा था कि ये बात कही थी we are not afraid to die हमको डर नहीं लग रहा मरने से। If we can all be together अगर हम सब साथ हैं तो हमको मरने से बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है। तो लेखक ने या वर्णनकर्ता ने उसके साहस को मतलब सराहा, कहा कि काफ़ी हिम्मत है इस छोटे से बच्चे में। थोड़े समय बाद सुजैन को फेंक दिया हवाओं ने और सुजैन डेक पर जाकर गिरी, उसके सिर में गुमड़ भी निकल आया था, उभार आ गया था। तो लेकिन फिर भी उसने कहा कि मैं ठीक हूँ। उस रात वह मतलब नाव टूट ही चुकी थी। उन लोगों ने फिर भी हिम्मत नहीं हारी और लगातार प्रयास करते रहे और एक अंतिम सवेरे में जाकर उन्हें एक दीप दिखाई दिया और दीप पर जाने के बाद उन सबने बड़ी खुशी की सांस सांस ली, राहत की सांस ली और अंतिम समय में वो सभी मिले और उन्होंने खुशी ज़ाहिर की। तो इस तरह की कहानी इस पाठ में है और आशा करूँगा कि आप सबको समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेरी रही है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दें। अगर समझ पा रहे हैं थोड़ा थोड़ा भी तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को और शेयर कर सकते हैं। आप हमको जो भी परेशानी है उनको बता सकते हैं। हम प्रयास करेंगे कि आपकी परेशानी को हल किया जाए। धन्यवाद।